आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बिना तेल का एक बहुत ही टेस्टी नाश्ता और साथ में एक बहुत ही डिलीशियस chutney बनाएंगे। इस नाश्ता के साथ ये chutney बहुत ही अच्छी लगती है। तो सबसे पहले नाश्ता के लिए मैंने थ्री फोर्थ cup ली है सूजी। सूजी बारीक मोटी जो भी हो वो आप ले सकते हैं। अब आपको इसमें डालना है बेसन। तो जो बेसन है वो बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस दो चम्मच इसमें बेसन डालें। आधा चम्मच इसमें नमक डाल दिया है। सभी चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। और अब यहाँ मैं इसमें डाल रही हूँ आधा cup दही। दही मैंने हल्का सा खट्टा लिया है। अच्छे तरीके से दही को मिक्स कर लेंगे। और दही मिक्स करने के बाद अब आप इसमें पानी डालेंगे। तो पानी एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहें, इस बात का ध्यान रखिएगा। एकदम लम्स फ्री बैटर ही आपको बनाकर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी मैं और डाल रही हूँ अभी। और ये देखिए, अब आपको मैं दिखाऊंगी कि किस तरीके का बैटर मैंने तैयार किया है। ये देखिए, जो बैटर है ना, इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी रखेंगे और इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे ताकि इसे सूजी अच्छे से फूल जाए और तब तक हम chutney बना लेते हैं। तो यहाँ गैस पर एक पैन रखा है और इसमें एक चम्मच Oil डाल दिया है। जब Oil गर्म हो जाएगा तो इसमें आप एक चौथाई चम्मच डाल दें ज़ीरा, एक चौथाई चम्मच आप इसमें डाल दें राई और इसमें हम डाल देंगे दो pinch हींग, सात आठ कड़ी पत्ते। सभी चीज़ों को लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का सा भून लेंगे। तो ये देखिए, जीरा राई अच्छे से तड़क चुके हैं, सारी चीज़ें भुन चुकी हैं। तो इस स्टेज पर मैं इसमें एक रफली कट किया हुआ प्याज डाल रही हूँ। अब इसमें जा रही हैं पाँच छः लहसुन की कलियाँ। अब सारी चीज़ों को आप लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का सा भून लेंगे। ये जो प्याज है ना, इसे कोई डार्क ब्राउन आपको नहीं करना है, बस थोड़ी देर के लिए ऐसे आपको इसे भूनना है। प्याज को आपको लगभग डेढ़ दो मिनट तक ऐसे भून लेना है। देखिए, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं हुआ है प्याज का कलर। और इसमें मैंने एक टमाटर डाल दिया है, इसे रफली कट करके डाला है। तीन साबुत लाल मिर्च डाली हैं, ये ज़्यादा तीखी नहीं है। इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच Garam Masala डाल देंगे। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इस तरीके से मिक्स करने के बाद अब आप इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे, बहुत थोड़ा सा पानी डालना है। और बस मिक्स करने के बाद अब हम इसे ढककर लो टू मीडियम फ्लेम पर लगभग दो मिनट के लिए कुक होने देते हैं। तो यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं, अब मैं इसे ओपन कर रही हूँ। देखिए, प्याज टमाटर सारी चीज़ें सॉफ्ट हो चुकी हैं। तो बस गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे थोड़ी देर ठंडा करेंगे। और जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसे आप मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर देंगे।
और अब chutney के टेस्ट को बढ़ाने के लिए इसमें अच्छा खट्टापन लाने के लिए मैंने थोड़ा सा नींबू का रस डाल दिया है। और बस जार का ढक्कन बंद करें और इसे पीस कर तैयार कर लें। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही टेस्टी chutney हो चुकी है तैयार। इस nashta के साथ ये chutney बहुत ही अच्छी लगती है। वैसे आप इसे पकौड़े वगैरह के साथ भी खा सकते हैं, उसके साथ भी ये बहुत ही यम्मी लगती है। अब हम nashta तैयार करेंगे। तो देखिए सूजी को रखे हुए दस मिनट हो चुके हैं और सूजी काफ़ी गाढ़ी हो गई है, इसने पानी को सोख लिया है। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे तरीके से इसे मिक्स करेंगे।
तो जो बैटर है अब एकदम परफेक्ट है। तो nashta को फ्लफ़ी और स्पॉन्जी बनाने के लिए मैं इसके अंदर डाल रही हूँ आधा चम्मच ENO. ENO की जगह आप इसमें बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। एक चम्मच पानी डाल दिया है ताकि इसे ENO अच्छे से एक्टिवेट हो जाए। इसे मिक्स कर देंगे और बस अब हम nashta तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस तरीके की प्लेट ली है, आप चाहें तो कोई कटोरी वगैरह ले सकते हैं। इनमें थोड़ा-थोड़ा घी या Oil लगाकर इन्हें ऐसे चिकना कर दें। तो मैंने यहाँ घी लगाकर इन्हें चिकना कर दिया है। हल्का हल्का सा ही घी लगाना है और बस घी लगाने के बाद आप इसमें बैटर डालेंगे। तो जो बैटर है ना वो बहुत ज़्यादा नहीं डालना है आपको, क्योंकि हमें बहुत मोटा इसे नहीं बनाना है। अभी ये जो nashta है ना फूलेगा, तो इसलिए आपको बैटर बहुत ज़्यादा फिल नहीं करना है। अब इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इससे ये दिखने में भी बहुत ही सुंदर लगेगा nashta और टेस्ट भी बढ़ जाएगा। थोड़ी सी हरी मिर्च ली है, इन्हें भी बारीक कट करके लिया है, ये भी डाल दी हैं। अगर आप बच्चों के लिए nashta बना रहे हैं तो हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं। अब यहाँ एक कढ़ाई में मैंने पानी गर्म करने पहले ही रख दिया था और जब पानी अच्छे से उबल रहा है तो ये वायर स्टैंड रख दिया है और इसके अंदर हम ये अपनी कटोरियाँ रख देंगे और बस हम इसे कवर कर देंगे और इसे 15 से 20 मिनट के लिए ऐसे ही मीडियम फ्लेम पर छोड़ देंगे। और 15-20 मिनट बाद अब मैं इसे ओपन कर रही हूँ और ये देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से nashta तैयार हो चुका है। तो बस इन्हें निकालेंगे और ठंडा करेंगे। तो यहाँ पर ये जो nashta है ठंडा हो चुका है, तो इसे हम नाइफ़ की हेल्प से ऐसे निकाल लेंगे। पहले किनारों से इसे लूज़ करेंगे इस तरीके से। ये देखिए साइड से ऐसे आपको इसे लूज़ कर लेना है और अब आसानी से ये ऐसे निकल जाएगा। बहुत ही बढ़िया जाली आई है इसके अंदर। देखिए nashta कितना ज़्यादा फ्लफ़ी स्पॉन्जी बना है। तो मैंने nashta को निकाल लिया है और अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, अदरवाइज़ स्किप कर दें। और बस इसे मैंने इस chutney के साथ सर्व किया है, जिसके साथ ये बहुत ही यम्मी लगेगा। तो आप भी अपने घर पर इसी तरीके से ये टेस्टी हेल्दी बिना Oil का nashta आसानी से बना सकते हैं।
ये देखिए आपको इसे तोड़कर दिखाती हूँ, बहुत ही जालीदार और स्पॉन्जी है। recipe पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करें। फेसबुक पेज को फॉलो करें।